Hello and welcome back to kiran commerce zone. So दोस्तों, आज से शुरू कर रहा हूं मैं आपके लिए क्लास 12th का ACCOUNTS, जिसमें पहला टॉपिक मैं ले रहा हूं partnership. मैक्सिमम वेटेज है इस टॉपिक की, 30 टू 35 मार्क्स में ये पूछा जाता है। लेंथी टॉपिक है, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, तो ध्यान से पढ़िएगा। तो दोस्तों, इससे पहले आपने 11th में जो पढ़ा और 12th में जो आप पढ़ने जा रहे हो उसमें फ़र्क क्या है दोस्तों। जो 11th में आपने पढ़ा बेसिक्स तो वही रहने वाले हैं, लेकिन दोबारा आपको वो नहीं पढ़ना है। 11th में जो आपने पढ़ा वो था under sole proprietorship. Sole proprietorship का मतलब होता है कि जब एक अकेला पर्सन पैसा लगाता है, रिस्क उठाता है, फिर जो वो पैसा लगाया उसने रिस्क उठाया, उससे जो भी प्रॉफिट या लॉस हुआ वो उसी को बिलोंग करता है। तो वो था सोल प्रोप्राइटरशिप। और उसके अंदर आपने 11th में जितने भी ACCOUNTS बनाए, जर्नल, लेजर, कैश बुक, उसके बाद, अ, फाइनल ACCOUNTS, वो सारे उसके अंदर बनते हैं। 12th में हम क्या पढ़ेंगे, उसके आगे की कहानी कि मान लो कि <clears throat> अगर आप partnership करते हो तो आपको किस तरह के ACCOUNTS फिर उसके बाद बनाने हैं। ऐसा नहीं है कि वो नहीं बनाने, वो भी बनाने हैं, लेकिन 12th में आप दोबारा उसको बनाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अब आप सीखोगे जो नई चीज़ आपने बनानी है 12th में, तो उसके बारे में बात करेंगे। तो दोस्तों partnership, सबसे पहले partnership का मतलब क्या है दोस्तों? partnership का मतलब है जब दो या उससे ज़्यादा लोग मिलकर कोई काम शुरू करते हैं जिसका मकसद प्रॉफिट कमाना होता है, उसको हम partnership कहते हैं। तो सबसे पहले क्वेश्चन ये राइज होता है कि partnership की ज़रूरत पड़ती क्यों है। अगर मैं अकेला काम कर रहा था और मेरा काम अच्छा चल रहा है, मैं प्रॉफिट में हूँ, तो मुझे partnership करनी क्यों है? तो there are number of reasons कि जब हमें किसी partnership को फॉर्म करना पड़ता है, partnership बनानी पड़ती है। नंबर वन is capital. अगर आपका बिजनेस अच्छा चल रहा है लेकिन आपको एक्सपेंशन के लिए कैपिटल चाहिए, आपको अपने बिजनेस को एक्सपेंड करना है, उसके लिए आपको पैसा चाहिए, तो आप उस केस में किसी ऐसे पर्सन को अपने साथ पार्टनर, अ, partnership में ले सकते हो जिसके पास पैसा है। आप उसको ये बोल सकते हो कि वो आपके बिजनेस में पैसा लगाए, बदले में आप प्रॉफिट का कुछ हिस्सा उसको दोगे, तो उसके लिए भी हमें partnership फॉर्म करनी पड़ती है। या फिर किसी ऐसे पर्सन के पास कोई ऐसी टेक्निकल नॉलेज, कोई स्किल, कोई ऐसा ज्ञान है जो आपके बिजनेस में काम आ सकता है, तो उस ज्ञान के बदले में, उस नॉलेज के बदले में, उस टेक्निकल स्किल के बदले में या उस राइट के बदले में भी आप उसको अपनी partnership बिजनेस में partnership ऑफर कर सकते हो। या फिर आपको मैन पावर चाहिए, उस केस में भी आप किसी को अपने साथ पार्टनर ले सकते हो। तो बहुत सारे रीजंस होते हैं जिसकी वजह से हमें partnership फर्म, partnership फॉर्म करनी पड़ती है। ठीक है, अब जो partnership एक्ट 1932 है, partnership एक्ट 1932, 1932 सेक्शन 4, इसके अंदर partnership को कैसे डिफाइन किया गया है। इसने कहा it is a relation between persons who have Agreed to share, agreed to share the profit of the business, profit of the business carried on by, carried on by all or any one of them acting for all. तो partnership एक्ट 1932 सेक्शन 4 में partnership को कैसे डिफाइन किया गया है? कहता है ये एक रिलेशनशिप है, ये एक रिलेशन है जिसमें पार्टनर्स उस partnership से होने वाले प्रॉफिट को शेयर करते हैं और साथ ही एक चीज जोड़ी गई कि carried on by all any और any one of them acting for all. इसका मतलब क्या है? इसका मतलब यह है दोस्तों कि मान लो कि दो पार्टनर हैं ए और बी, तो ए बी कहता है कि मैं सिर्फ कैपिटल लगाऊँगा, काम आपको करना है, सारा बिजनेस आपको, आपको देखना है। तो उस केस में जो ए डिसीजन लेगा, ए बी बिहाफ, बी के बिहाफ पे काम कर रहा है, तो ए जो भी डिसीजन लेगा उसके लिए बी भी इक्वली रिस्पॉन्सिबल होगा, क्योंकि बी ने इसको अथॉरिटी दी है कि आप कोई भी डिसीजन लो उसके लिए खाली ए नहीं दोनों ही जिम्मेदार होंगे, दोनों ही रिस्पॉन्सिबल होंगे। तो कैरिड ऑन बाय ऑल दोनों भी काम कर सकते हैं या कोई एक भी उनमें से काम कर सकता है ऑन बिहाफ ऑफ अदर्स। तो अगर एक ने वो कोई डिसीजन भी लिया, उस डिसीजन से प्रॉफिट हुआ, लॉस हुआ, कुछ भी हुआ, उस सब के लिए बाकी सारे भी रिस्पॉन्सिबल रहेंगे, ये इसका मतलब है। तो partnership एक्ट 1932 मैंने आपको बता दिया। चलिए अब आगे की बात करते हैं। अब दोस्तों सबसे पहले जब partnership बनेगी, अब क्योंकि एक से ज़्यादा लोग हैं तो कितने लोग हो सकते हैं? देखिए partnership, किसी भी partnership को फॉर्म करने के लिए मिनिमम हमें कितने लोग चाहिए? मिनिमम हमें लोग चाहिए दो, क्योंकि दो से कम से तो partnership होगी नहीं, वो तो सोल प्रॉपर्टरशिप हो गया अगर दो से कम है। और मैक्सिमम कितने होने चाहिए? मैक्सिमम की भी लिमिट है, मैक्सिमम 50 से ऊपर नहीं होने चाहिए। दो मिनिमम, 50 मैक्सिमम, ये आपको वेरी शॉर्ट आंसर में पूछा जा सकता है। तो किसी भी partnership को फॉर्म करने के लिए मिनिमम दो और मैक्सिमम 50 मेंबर होने चाहिए, ठीक है। अच्छा, अब अगर आपने partnership फॉर्म कर ली, मान लो आप पार्टनर बन गए, तो क्या-क्या करोगे भाई partnership में, क्या-क्या होगा? ये सारी चीज़ें जो हैं, ये सारी चीज़ें आपको partnership डीड एक बनानी पड़ेगी, उसमें आपको बतानी पड़ेगी, ठीक है। ऐसा तो नहीं है कि आपने पैसा लगाना है, किसी ने पैसा लगाना, बिजनेस शुरू कर दिया। भाई जब पैसा लगाया जाता है, जब पैसे की इन्वॉल्वमेंट होती है, तो सबसे पहले आप क्या करो, टर्म्स एंड कंडीशंस क्लियर कर लो, बिल्कुल क्लियर कर लो किन किन टर्म्स एंड कंडीशन पे काम होगा। तो वो सारी की सारी टर्म एंड कंडीशंस आपकी partnership डीड में होती हैं। सबसे पहले हम ये बात करते हैं कि क्या-क्या टर्म्स एंड कंडीशन हो सकती है, number of terms and condition हो सकती है। आप जो भी टर्म्स एंड कंडीशन है वो आप बना सकते हो, 10 15 20 जितनी भी आप बनाना चाहो बना सकते हो। तो बेसिकली क्या-क्या टर्म्स एंड कंडीशंस हो सकती हैं?
कंटेंट ऑफ partnership डीड। भाई जो partnership डीड है, क्योंकि जब आप बिजनेस करोगे तो आपको partnership डीड एक बनानी है, तो उस डीड के अंदर क्या-क्या टर्म्स एंड कंडीशन है भाई, आप क्या-क्या डिसाइड करोगे। सबसे पहले नेम ऑफ द बिजनेस, भाई जो बिजनेस है वो किस नाम से चलेगा, ठीक है। अच्छा, उसके बाद नेचर ऑफ बिजनेस, किस तरह का बिजनेस होगा, ठीक है। उसके बाद थर्ड इज कैपिटल कंट्रीब्यूशन, कौन कितना पैसा लगाएगा ये भी उसके अंदर होगा। अच्छा, उसके बाद fourth is interest on capital, कि कैपिटल के ऊपर इंटरेस्ट है तो कितना है, ड्राइंग्स कौन कितनी कर सकता है, ठीक है जी, और इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग्स कितना पार्टनर्स को देना होगा। अच्छा, उसके बाद सैलरी या कमीशन कितनी होगी पार्टनर्स की, उनको कितनी सैलरी या कमीशन देनी है। अच्छा, और मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रॉफिट को कैसे हमें बांटना है, किस रेशियो में प्रॉफिट को बांटना है। तो और बहुत सारी चीज़ें, यही नहीं इसके साथ और बहुत सारी चीज़ें जो जो आप चाहो अपनी partnership डीड में रख सकते हो। क्लियर हो गया? तो जब भी बिजनेस शुरू करो सबसे पहले क्या काम करो भाई, partnership deed terms and condition जो है क्लियर कर लो और एक partnership डीड बना लो। अब partnership डीड जो है ये आप दो तरीकों से बना सकते हो, ओरल या फिर रिटर्न, ठीक है भाई। कोई ऐसा लॉ नहीं है जो आपको कहता है कि ओरल बनाओ या फिर रिटर्न, मर्जी आपकी है, आप जैसे चाहो बना सकते हो। लेकिन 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 कोई भी चीज अगर रिटर्न में हो तो ज्यादा अच्छी रहती है। क्यों? क्योंकि भाई कल को कोई देखो पैसे पैसे का मामला है, दो लोगों ने मिलकर बिजनेस शुरू किया, उससे ज़्यादा लोगों ने मिलकर बिजनेस शुरू किया, पैसों का मामला है, पैसा लगाया, तो जब पैसा लगता है तो फिर कुछ डिस्प्यूट्स भी उस पैसे को लेकर हो सकते हैं, उस बिजनेस को लेकर, टर्म्स एंड कंडीशन को लेकर कुछ डिस्प्यूट्स हो, डिस्प्यूट हो सकते हैं। तो अगर आपने सारी चीज़ें क्लियर कर रखी हैं, टर्म्स एंड कंडीशंस रिटर्न में क्लियर कर रखी हैं, तो भाई डिस्प्यूट नहीं होंगे। क्यों नहीं होंगे? कोई लड़ाई हो गई, झगड़ा हो गया, किसी चीज़ को लेकर डिस्प्यूट हो गया, आप बोलोगे भाई हम देखेंगे partnership डीड में क्या लिखा है, जो लिखा है हमें उसको फॉलो करना है। क्लियर है? तो उसमें क्या होगा कि आपके डिस्प्यूट्स नहीं होंगे। लेकिन अगर ओरल है, वर्बली है, रिटर्न में नहीं है, तो डिस्प्यूट्स हो सकते हैं। फिर उस डिस्प्यूट को सॉर्ट आउट करने के लिए आपके पास कोई रिटर्न एविडेंस नहीं होगा, झगड़े बढ़ेंगे, partnership आपकी टूट सकती है। इसलिए, इसलिए आप partnership डीड को रिटर्न में रखो, रिटर्न में होने से फायदा है, बाकी मर्जी आपकी है, ओरल रखो या रिटर्न। क्लियर हो गया? अच्छा देखिए, अगर partnership डीड रिटर्न में है तो, तो जो जो लिखा है उसके अंदर हमें वो फॉलो करना है, ठीक है। लेकिन अगर partnership डीड गलती से ओरल बना दी कि भाई ये मेरा दोस्त है, बहुत अच्छा बंदा है, मैं इसको बचपन से जानता हूँ, हम रिटर्न में नहीं लिखेंगे, मुझे इस पर पूरा विश्वास है, हम ओरल कर लिखेंगे, तो उसमें भी कुछ रूल्स जो है partnership एक्ट के अप्लाई हो जाते हैं। तो अब हम जानेंगे कि अगर partnership डीड ओरल है तो फिर उसमें कौन से रूल जो हैं एप्लीकेबल partnership एक्ट के हो जाते हैं। तो चलिए जानते हैं हम रूल्स के बारे में। मिटा दें इसको। चलिए तो rules in the absence of partnership deed, partnership deed मतलब क्या कि अगर आपकी partnership डीड ओरल है या फिर बनी है लेकिन किसी एक पर्टिकुलर चीज़ के लिए उसमें कुछ लिखा नहीं गया। मैंने कहा ना partnership डीड में एन नंबर ऑफ टर्म्स आप टर्म्स एंड कंडीशन लिख सकते हो, लेकिन कोई एक टर्म एंड कंडीशन आपने उसमें नहीं लिखी तो उसके लिए भी कोई जो रूल है वो partnership एक्ट का वो एप्लीकेबल हो जाता है। तो rules in the absence of partnership deed, oral या ओरल या अगर partnership डीड ओरल है या फिर साइलेंट है तो उसमें हमें कौन से रूल फॉलो करने हैं। So rule number one is simple है। सबसे पहले भाई हम बिजनेस क्यों करते हैं? प्रॉफिट के लिए, तो प्रॉफिट की ही बात कर लेंगे। प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो क्या होगी भाई? अगर आपने partnership डीड रिटर्न में नहीं बनाई तो याद रखना किसी एक का फायदा किसी एक का नुकसान हो जाएगा पार्टनर्स का, किसी एक का फायदा किसी एक का नुकसान पक्के तौर पे। बात करते हैं प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो, तो partnership डीड नहीं है तो रूल एप्लीकेबल हो गए तो वो इक्वल हो गई, Irrespective of the capital contribution, चाहे आप एक पार्टनर ज़्यादा कैपिटल लगा ले चाहे कम। फॉर एग्जांपल देखिए, सपोज करो कि ए और बी दो पार्टनर हैं, बी ने लगाया था पाँच लाख और ए ने लगाया था सिर्फ दो लाख। अब इन दोनों ने partnership डीड नहीं बनाई, नहीं बनाई इसका मतलब partnership एक्ट का रूल्स एप्लीकेबल हो जाएंगे, प्रॉफिट इनको बराबर बांटना पड़ेगा। तो मान लो कि बीस हजार का प्रॉफिट हुआ था, तो बीस हजार में से क्योंकि इन्होंने जो partnership डीड है रिटर्न में नहीं बनाई तो दस हजार इसको चला गया और दस हजार इसको चला गया। तो किसको फायदा किसको नुकसान है? भाई इसको फायदा हो गया और इसको नुकसान हो गया, है ना। कैसे भाई? दो लाख लगाया दस हजार मिला, इसने पांच लाख लगाया तब भी दस हजार मिला, तो ज्यादा कैपिटल लगाने के बाद भी उसको सेम अमाउंट मिल रहा है जो बी को कम कैपिटल लगाने के बाद मिल रहा है। तो इसका हो गया नुकसान और इसका हो गया फायदा, ठीक है। तो तभी मैंने कहा कि partnership डीड रिटर्न में जरूरी है। चलिए अब करते हैं दूसरी बात, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल। भाई कैपिटल तो आप सबको पता है, जो पैसा हम बिजनेस शुरू करने में इन्वेस्ट करते हैं वो कैपिटल है। तो कैपिटल पे इंटरेस्ट कितना होगा? तो नॉट अलाउड, नॉट अलाउड. किसी पार्टनर को कैपिटल पे इंटरेस्ट नहीं मिलेगा अगर partnership डीड क्या है, ओरल है। तो यहां पर भी देखो नुकसान हो सकता है। देखो कैसे हुआ, ए ने पांच लाख लगाया था, बी ने दो लाख। मान लो रेट ऑफ इंटरेस्ट दस परसेंट होता, मान लो कि अगर partnership डीड बनी होती, रिटर्न में होती, तो उसमें दस परसेंट का इंटरेस्ट का प्रोविजन होता, तो ए को इंटरेस्ट मिलता कितना, पचास हजार, और बी को कितना मिलता, बीस हजार। तो अब देखा जाए तो ए को बी के मुकाबले ज्यादा नुकसान है, क्योंकि इसको तो सिर्फ बीस मिलना था, इसको पचास मिलना था, इससे तीस हजार ज्यादा मिलना था। लेकिन क्योंकि प्रॉफिट जो partnership डीड है वो ओरल है, इसलिए इंटरेस्ट ऑन कैपिटल किसी को भी नहीं मिलेगा। इस केस में भी ए का नुकसान हो गया। क्लियर है? चलिए जी नेक्स्ट बात करते हैं इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग्स। अब ड्राइंग्स आप सबको पता है किसे कहते हैं। ड्राइंग्स मतलब वो पैसा जो बिजनेस में से ओनर ने, प्रॉपराइटर ने पर्सनल यूज के लिए निकाला। तो अगर कोई ओनर या प्रॉपराइटर बिजनेस से पार्टनर्स, इन, अगर कोई पार्टनर बिजनेस में से पर्सनल यूज के लिए पैसा निकालता है तो उसको इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग देना कि नहीं देना, नॉट चार्ज। किसी पार्टनर से ड्राइंग पे इंटरेस्ट नहीं लिया जाएगा। क्लियर है? तो याद रखना कि ड्राइंग पे इंटरेस्ट नहीं लिया जाएगा अगर partnership डीड ओरल है। नेक्स्ट पढ़ते हैं इंटरेस्ट ऑन लोन। अब भाई ये क्या है? इंटरेस्ट ऑन लोन क्या है कि अगर कोई पार्टनर, मैंने कहा कितने पार्टनर हैं, ए और बी, दो पार्टनर, सपोज करें कि दो ही पार्टनर हैं। मान लो बिजनेस को लोन की जरूरत है और ए के पास कुछ एडिशनल फंड्स हैं, वो partnership में वो funds, funds as a loan देता है। तो कोई पार्टनर अगर लोन देता है बिजनेस में तो जो पार्टनर लोन दे रहा है उसको सिक्स परसेंट पर एनम हमें इंटरेस्ट देना ही देना है। ये याद रखना कि अगर partnership डीड ओरल है तो कितने परसेंट इंटरेस्ट, सिक्स परसेंट, और अगर रिटर्न होगी तो जितना रिटर्न में लिखा होगा उतना देना, अदरवाइज सिक्स परसेंट तो देना ही देना है इन केस अगर कोई पार्टनर अपनी partnership फर्म के लिए लोन देता है। क्लियर है? और आखिरी सैलरी या कमीशन, सैलरी और कमीशन, भाई किसी पार्टनर को सैलरी या कमीशन मिलेगी या नहीं मिलेगी? नहीं मिलेगी भाई। मान लो दो पार्टनर हैं, एक ही काम कर रहा है, सपोज ए ही काम कर रहा है, लेकिन अगर partnership डीड रिटर्न में नहीं है तो ए को सैलरी या कमीशन नहीं मिलेगी, बेशक वो जितना मर्जी काम कर ले और बी बेशक घर बैठा रहे, मस्त रहे। क्लियर हो गया? तो ये पांच रूल आपको याद रखने हैं कि अगर partnership डीड ओरल है या फिर साइलेंट है रिगार्डिंग इन रूल्स तो आपके partnership एक्ट के रूल्स एप्लीकेबल हो जाते हैं। वो क्या रूल है? प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो क्या रहेगी? बराबर रहेगी irrespective of the capital contribution, चाहे कोई कितनी ज़्यादा कैपिटल लगाए या कम। कैपिटल पे इंटरेस्ट, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल किसी पार्टनर को नहीं दिया जाएगा। इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग, ड्राइंग पे इंटरेस्ट किसी पार्टनर से नहीं लिया जाएगा। इंटरेस्ट ऑन लोन, अगर कोई पार्टनर लोन देता है तो उसको कितना इंटरेस्ट देना है? सिक्स परसेंट पर एनम। और सैलरी या कमीशन किसी पार्टनर को नहीं दी जाएगी। क्लियर हो गया? चलिए जी, अच्छा ये तो कुछ बेसिक चीज़ें थी। अब हमें अलग पढ़ना क्या है? देखिए जो आपने 11th में किया वो अब आप भूल जाओ। आपको याद होगा जो 11th में आपने लास्ट टॉपिक किया था फाइनल अकाउंट, है ना। और फाइनल अकाउंट में आपने क्या बनाया था भाई? सबसे पहले आपने बनाया था ट्रेडिंग अकाउंट, ठीक है। ट्रेडिंग अकाउंट के बाद आपने क्या बनाया था? Profit and loss account. Profit and loss account बनाने के बाद आपने क्या बनाई थी? आपने बनाई थी बैलेंस शीट। क्लियर है? ये आपने 11th में किया था अंडर सोल प्रोपराइटर, ठीक है। लेकिन इसमें क्या करना है, देखिए trading account, profit loss account आप सीख चुके हैं, इसमें एक नया अकाउंट बनाना है। Trading account, profit loss account के बाद यहाँ पर एक और अकाउंट बनेगा जिसको हम कहते हैं profit and loss appropriation account. ठीक है, ये एक और अकाउंट बनेगा profit and loss appropriation account. देखिए ट्रेडिंग अकाउंट में हमारे पास यहाँ पे क्या आता था, ग्रॉस प्रॉफिट, आपको याद है यहाँ पे ग्रॉस प्रॉफिट आता था, वही ग्रॉस प्रॉफिट हम यहाँ पे लेके आते थे और यहाँ आता था आपका क्या, नेट प्रॉफिट। ठीक है, तो नेट प्रॉफिट, अब ये नेट प्रॉफिट हम यहाँ लेके जाएंगे। ठीक है, ट्रेडिंग अकाउंट में ग्रॉस प्रॉफिट आया, ग्रॉस प्रॉफिट को हमने यहाँ ट्रांसफर किया, फिर आया नेट प्रॉफिट, फिर इस नेट प्रॉफिट को यहाँ ट्रांसफर करेंगे, लेकिन कहाँ, profit and loss appropriation account में। तो यहाँ पर जो आपने एक नई चीज बनानी है वो रहेगा profit and loss appropriation account. अब profit and loss appropriation account इसका मतलब तब बनता है जब कोई partnership फर्म बनती है, partnership फर्म क्रिएट होती है। क्लियर हो गया। अब partnership फर्म बनी तो profit and loss appropriation account क्यों बनाना है दोस्तों, क्योंकि अप्रोप्रिएशन का मतलब होता है कि जो आपके पास ये प्रॉफिट आया प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में, इस प्रॉफिट को पार्टनर्स में डिस्ट्रीब्यूट करो। इस पार्ट, इस प्रॉफिट को, क्योंकि आप पार्टनर बन चुके हैं, पहले ये जो प्रॉफिट था सोल प्रोपराइटर था, सारा प्रॉफिट उसी का होता था, लेकिन अब तो उसका नहीं है, अब तो partnership बन गई। तो इसका मतलब इस प्रॉफिट के एक से ज्यादा हिस्सेदार हैं, तो उन हिस्सेदारों में उस प्रॉफिट को डिस्ट्रीब्यूट करना इन द फॉर्म ऑफ, जैसे हम पार्टनर्स को इंटरेस्ट दे सकते हैं अगर partnership डीड में उसका प्रोविजन है, पार्टनर्स को सैलरी दे सकते हैं अगर partnership डीड में उसका प्रोविजन है, पार्टनर्स को कमीशन दे सकते हैं, पार्टनर्स को बोनस दे सकते हैं, और फिर प्रॉफिट को पार्टनर्स में डिस्ट्रीब्यूट भी कर सकते हैं एज पर जैसे उनकी प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो होगी। तो जस्ट प्रॉफिट को डिस्ट्रीब्यूट करने के लिए in the form of capital, uh, interest on capital, in the form of salary, in the form of commission, in the form of bonus, उस चीज को डिस्ट्रीब्यूट करने के लिए हम क्या बनाते हैं, profit and loss appropriation account. तो इसका मतलब हमारे पास प्रॉफिट होगा तो ही हम प्रॉफिट को डिस्ट्रीब्यूट कर सकेंगे, प्रॉफिट नहीं है तो फिर हम वो डिस्ट्रीब्यूशन नहीं कर सकेंगे। तो दोस्तों हमें ये बनाना है profit and loss appropriation account, लेकिन ये हम करेंगे अब अगले नेक्स्ट वीडियो में। आज अभी का वीडियो छोटा है, मैंने सिर्फ थोड़े बेसिक्स पे बात की। अब आने वाले वीडियोस में, अ, profit and loss appropriation account के अंदर क्या-क्या चीज़ें और डिस्कस होंगी उसके बारे में बात करेंगे। ड्राइंग्स पे इंटरेस्ट कैसे कैलकुलेट करते हैं, कैपिटल पे इंटरेस्ट कैसे कैलकुलेट करते हैं, तो ये सारी चीज़ें अब आने वाले लेक्चर्स में आप सीखोगे। ये जस्ट आज का इंट्रोडक्टरी वीडियो था, शॉर्ट वीडियो मैंने बनाया। नेक्स्ट वीडियो में हम शुरू करेंगे profit and loss appropriation account, पूरा आपको कंप्लीट समझाऊंगा इसका फॉर्मेट, फिर इसके अंदर जो भी चीज़ें हैं इंटरेस्ट एंड कैपिटल ड्राइंग्स, वो सारी चीज़ें नेक्स्ट वीडियो हम डिस्कस करेंगे। थैंक यू दोस्तों, थैंक यू वेरी मच।